जब हम नेताओं से बात करते हैं तो मामला बहुत हल्का सा लगता है, लेकिन जब हम प्रोफेशनल से बात करते हैं, जो सिक्योरिटी देखते हैं, बहुत ही गंभीर हो जाते हैं इस विषय पर, इसको बड़ी चूक मानते हैं। इससे पहले कि मैं ब्रेक पर जाऊं, विक्रम सिंह साहब, दो छोटे छोटे सवाल है सर आपसे, छोटा सा जवाब दीजिएगा। मेरा सवाल आपसे यह है कि एक गाड़ी तो आगे होती है ना, पायलट कार, जो लगभग एक डेढ़ किलोमीटर की दूरी पे पहले चलती है, क्या उसने कन्वे किया था कि इस तरह का अवरोध है? और इसी के साथ जो दूसरी बात वो कह रहे हैं कि वैकल्पिक रास्ता क्या था, वैकल्पिक रास्ता पहले से तैयार किया जा सकता है कि इतने कम शॉर्ट नोटिस पर? क्योंकि जो आप तीन मेमोज का जिक्र कर रहे हैं उसमें तो बताया गया था सर कि वैकल्पिक रास्ता बनाना है, और क्यों आपके आते आते सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स के आते आते इशू इतना सीरियस लगता है, और जो पॉलिटिक्स वाले बात करते हैं तो बड़ा ही हल्का लगता है क्योंकि सब अपना अपना वोट देखते हैं।
दूसरे जी। Anjana ji, there is a backup for a backup for a backup. हमें कोई चीज अकस्मात नहीं हो सकती है।
आ रही, आ रही, हाँ, आ रही, आ रही, थोड़ा सा रुक जाइए सर, संजय जी थोड़ा सा रुक जाइए।
हम एक नहीं, हमारे एक नहीं।
हाँ विक्रम जी।
अंजना जी, हमें कोई चीज अचंभा नहीं होता है। There is a backup for a backup for a backup. हमारे कई विकल्प तैयार रखते हैं और विकल्प ऐसे होते हैं कि पूरा इलाका छावनी में तब्दील कर दिया जाता है। और मेरा तो दावा है, आदमी छोड़ दें, आवारा पशु भी दिखाई नहीं पड़ते हैं वहां।
हम्म।
तीसरी चीज, और अगर जिस गाड़ी का आपने कहा पायलट कार नजदीक होती है, लेकिन जो एक किलोमीटर आगे रहती है उसको कहते हैं वार्निंग कार। उसमें सायरन होता है, लाल रंग का झंडा होता है, डब्ल्यू लिखा रहता है बड़ा सा, वो चलती है, उसको सबको सतर्क कर देती है कि कॉन्वॉय तीन चार मिनट के अंदर अब वार्निंग कार उसको जी जी हाँ नहीं, पुलिस वाले की होती है, स्थानीय पुलिस की होती है, और उसमें राजपत्रित पुलिस अधिकारी बैठता है।
वो किसकी गाड़ी होती है सर? वो एक गैजेटेड ऑफिसर की गाड़ी होती है, पुलिस वाले की होती है, किसकी होती है?
और हमारे स्टेट में उसमें एडिशनल एसपी, एसपी रैंक का अधिकारी बैठता है वार्निंग कार में, कोई सब इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर नहीं बैठता है। और वायरलेस का कम्युनिकेशन डबल बैकअप के साथ बैठता है। और अगर मैं बता दूं, आज की तारीख में मोबाइल टेलीफोनी भी आ गई है, वायरलेस डेडिकेटेड मोटर वो मोबाइल फोन।
तो
जी,
तो क्या उसने कन्वे नहीं किया काफिले को कि आपको पीछे ही रुकना पड़ेगा? क्या एक कन्फ्रंटेशन होने की सूरत पैदा की गई?
अब ये तो
बहुत गंभीर सवाल पर पहुंच रही हूं मैं।
आप अंजना जी, मैं आपको दृष्टांत देता हूं। मैंने तो देखा पंजाब पुलिस का हम सम्मान करते हैं, हमारे सबसे अच्छे इंस्ट्रक्टर्स पंजाब पुलिस के हैं, दुनिया में पंजाब पुलिस का नाम है। मैं ये चूक पंजाब पुलिस के ऊपर बिल्कुल नहीं उठा सकता, क्योंकि मेरे जितने इंस्ट्रक्टर्स रहे पंजाब पुलिस के, पंजाब पुलिस से चूक, अरे वो तो जी फिल्लौर ट्रेनिंग सेंटर, और उसमें ये चीज जी हाँ, तो ये मान के चलिए अंजना जी कि उनसे अच्छी ट्रेनिंग नहीं, ये चूक नहीं, हम उन्होंने सूचना जरूर दी होगी, उस पर कार्रवाई नहीं हुई है।
हाँ, पुलिस ट्रेनिंग सेंटर, हम्म। जी, फिल्लौर ट्रेनिंग सेंटर है वहां पे, हाँ।